ज़रूर प्रेस करें इससे मेरे आने वाली हर नई रेसिपीस की वीडियो सबसे पहले आप तक पहुछेंगे अससलाम अलेकुम आज बनाने जा रहे हैं मुर्ग भुखारा यानी चिकन भुखारा तो चिकन भुखारा बनाने के लिए मैं आधा किलो चिकन लिया है और लेग पीस पर मैंने कट लगा लिये हैं तो सबसे पहले हम चिकन को मेरिनेट कर लेंगे हाफ है लेंगे आधा निम्बू का राजा लघे है मिद रों मिदे रेया निखाव दालें होटे ऩाश्मिछ नी पाूडर लिया है और आधा निम्भू करस्ध रजज्दा में ऊंते शाहते र हुआ मने टीश्पूल थनया पाउडर हाफ टीश्पून हल्दी 1 tsp गरम मसाला, 1 tsp जीरा पावडर और 1 tsp सॉल्ट तिया है, सॉल्ट अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग लीजिए 1 tsp मैंने कॉन फ्लार लिया है, मकाई का आटा, यह हमारा बाइंडिंग एजेंट है, इससे हमारी चिकन पर कोटिंग अच्छे से होगी एक अंडा लिया है, मैंने इसको भी इसमें डाल देंगे इसको मिक्स कर लेंगे मसालो को चिकन में अच्छी तरह से तो मसालो को मैंने मिक्स कर लिया है, सौरी मैं इसमें अधक लसन का पेस्ट दालना भूल गई थी तो अभी 1 टीस्पून अधक लसन का पेस्ट दाल के मसालो को मिक्स कर लेंगे और चिकन को आदे घंटे के लिए मैरीने ठोने रग देंगे तो चिकन के एक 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 पीस दाल कर फुल फ्लेम पर आपको इसको फ्राय करना है इसको पूरा गलाना नहीं है सिर्फ हमें क्रिस्पी करना है जब हम इसकी ग्रेवी बनाएंगे तो तब यह गल जाएंगी ग्रेवी में अभी हमें सिर्फ इसको ब्राउन कर लेना है दो मिन्टे के लिए तो दो मिन्ट हो चुके हैं इसकी साइड़ों को हम चेंज कर देंगे देख सकते हाँ अच्छे से फ्राय हो चुके हैं यह इक साइड से कलर भी माश्यला बहुत अच्छा है फूल्टे करल फुम्हें आपक फुली देखे लिए रेखना चिखना थे हमार चिकन ही तर भाव के डुचेट बेता क्या ज़्टे फ। निकालें तो जड़ेगैं तो छिकन को हमने चिकन को निकाल लिया है अब हम इसकी ग्रेवी को रेडी कर लेते हैं छंवर रिखेव निच ममज निचह में लिया तो chim biz लिख लिखेव चिकन को निचम्मज उऔर्ट बनाई चार निच को बिलिया था को सिर्फ 1 टेलew ने कौरिया है भूनेश निचम्मज चिन्हें सुटे कालिया में कियुक्किे प्याज लिखेए से सब्सक्राइए तली हूई है तो अब एसमें वन टेबल स्पून अद्रक्लस्टन का पेश्ट दालेंगे और अद्रक्लस्टन की कच्छी स्मेल खतम होने तक हम इसको भून लेंगे तुका हमारा बुण चुका है। इसमें मैं 2 तीसपुन पानी डाल रही हूँ क्योंके प्याज कुरकूरी थी। बिरिस्ता हमने बनाया था। तो हम पानी डालने से प्याज सॉफ्ट हो जाएगी। तो यह देखिये प्याज हमारी सॉफ्ट हो चुकी है। यह दो बड़े टमाटों का मैंने पेस्ट बना लिया था इसमें डाल देंगे इसे हमें अच्छे से पकाना है जब तक तेल उपर नहीं आता तो यह देखिए तेल उपर आ चुका है टमाटो प्यूरी भून चुकी है मसालों में मैंने 1 तीस्पून हल्दी तक तीस्पून में 1 तीसपून चाट मसाला और 1 तीसपून नमक चाट मसाले में भी नमक होता है इसलिए आपको विकड़ना है 1 teaspoon गरम मसाला, 1 teaspoon जेरा पाउडर, 1 teaspoon धन्या पाउडर और 1 teaspoon कश्मीरी मिर्ची ली है और ये कसूरी मेथी ली है मैंने 1 teaspoon आप चाहें तो कसूरी मेथी का पाउडर भी यूज़ कर सकते हैं अब फूल फ्लेम पर मसालो को भून लेंगे हम तेल उपर आजाना चाहिए मसालो का इतना हमें भूनना है तो यह देखिए यह मैंने गोल वाली मिल्चे ली है लाल यह तेज नहीं होती है फीकी होती है बट इसका टेस्ट बहुत अच्छा आता है ग्रेवी में अ जितना आप मसालो को भूनोगे उतना ही आपका बुखारा टेस्टी बनकर रेडी होगा भूनाई आपको बहुत जादे करनी है मसालो की तभी आपका रियल टेस्ट आएगा चिकन बुखारी का तो यह देखिए पांच मिनिट तक हमने इसको भूना था यह टू टीस्पून भरकर मैंने फ्रेश क्रीम ली है अच्छा इसमें दही का यूज नहीं किया जाता है चिकन बुखारे में दही का बिलकुल यूज नहीं किया जाता है और यह मैंने साथ काजू का पेस्ट बना पानी डाल कर लिया था पानी डाल कर लिया था साथ काजू को यह हम इसमें डाल देंगे और फ्लेम को अपने लोई रखना है इस वक्त हाई नहीं करना है वन्ना आपकी क्रीम फट सकती है लो फ्लेम पर इसको पका लेंगे तो यह देखिए भूल चुका है क्रीम और काजू का पेस्ट क्रीम डालने से हमारा हमारी ग्रेवी बहुती स्मूध बन गई है देख सकते आप वन ग्लास में पानी डालूंगी एक ग्लास भरकर पानी डालें इसमें हमको ठीक ग्रेवी रखनी है तो जादा पानी नहीं डा जल्दी ही पक जाएगा इसमें क्रीम डालने से हमारी ग्रेवी का टेक्स्च्चर रिच हो जाता है तो इसमें उबाला चुका है अफ्राइग टीवी चिकन जह हमने रखी थी वह इसमें डाल देंगे इसको मिक्स कर लेंगे हम अगर आप डालना चाहे तो डाले मुझे अच्छ लग अच्छा-लगता है यह अ इसमें डाल रही हो उसमें ग्रयवी में कोईले को मैंने गरम करने के लिए रखा हुआए पर हमें कोईले का अहले हम यह अगता है знач heißt यह फोईल पेपर ले लिया है मैंने अगर आपके परस कोई छोटी कटोरी है तो आप उसका भी इस्तिमाल कर सकते हैं कोईला हमारा गरम हो चुका है उसको रख देंगे इसमें दो तिंग ड्रॉप इस पर ओइल के डालेंगे और इसको कवर कर देना है लिट से हमको और फ्लेम को लो कर देना है पांच मिनिट के लिए हमें इसको धुआ देना है कोईले का तो पांच मिनिट हो चुके है मैं कोईले को निकाल लूँगी समें से अगर आप ज्यादा दुआ पसंद करते हैं तो और ज्यादा पर रख सकते हैं ज्यादा देर तक ज्याद अब लो फ्लेम पर इसको पकने देंगे 10 मिल्ट के लिए तो 10 मिल्ट हो चुके हैं चैक कर लेते हैं हमारी ग्रेवी तो यह देखिए माशाथल्ला हमारी ग्रेवी बनके बिल्कुल रेडी है हमारा चिकन-बूखारा बहुत ही अच्छा बना है बहुती स्मूथ टे तो हम इसको डिश आउट कर लेते हैं तो यह देखिए हमारा चिकन बुखारा बनके बिल्कुल रेड़ी है अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आई तो मेरे वीडियो को लाइक करें शेयर करें और मेरी रेसिपी को ज़रू त्राइक करें तो थोड़े हरे धनिये से में गायन मедशिंग करें आप तंदूरी रोटी नान या फिर पड़ाओ के साथ भी Kate साथ कर सकते हैं आप इसे पुनार के साथ भी Church अभी य्याड मुंगे मेरे बड़े ओन की अगर आपको नान की शाहिए तो आप हमारे हमारे चैनल पर जाकर देख सकते हैं। झाल झाल